नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का V K study channel Allahabad पर हार्दिक स्वागत है। उनहत्तर हज़ार शिक्षा भर्ती का एक न्यूज़ है, वो देखते हैं पहले हेडलाइन क्या है। उनहत्तर हज़ार शिक्षा भर्ती रद्द किया जाएगा, कम गुणांकों वालों का चयन। एनआईसी की रिपोर्ट में यदि गलत नियुक्ति मिली तो उसे सुधारेंगे महाधिवक्ता। प्रयागराज उनहत्तर हज़ार सहायक अध्यापक भर्ती में इकतीस हज़ार दो सौ सतहत्तर पदों पर भर्ती के मामले में प्रदेश सरकार ने कहा है कि यदि गुणांक वालों यदि अधिक गुणांक वालों अभ्यर्थी की जगह कम गुणांक वाले अभ्यर्थी का चयन हुआ है तो इसे सुधारा जाएगा और अधिक गुणांक वालों को काउंसलिंग कराकर उनको नियुक्ति दी जाएगी तथा कम गुणांक वालों की नियुक्ति रद्द किया जाए जाएगा। कोर्ट ने प्रकरण की सुनवाई के लिए सत्रह नवंबर की तिथि नियत की है। इलाहाबाद हाईकोर्ट में चल रही इस मामले की सुनवाई के दौरान महाधिवक्ता राघवेंद्र सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से उपस्थित होकर बताया कि एनआईसी से इस बात की पड़ताल की गई कि कम पदों के बावजूद सूची जारी करने में किस प्रकार अनियमितता हुई। एनआईसी की रिपोर्ट आने के बाद गड़बड़ी मिलती है तो उसे सुधारा जाएगा। महाधिवक्ता ने कोर्ट को बताया कि ये सभी नियुक्ति अंतिम नहीं है और इस पर पुनर्विचार हो सकता है। नियुक्ति सुप्रीम कोर्ट के अंतिम निर्णय के अधीन है। सुप्रीम कोर्ट में कट ऑफ मेरिट और शिक्षा मित्र के समायोजन का प्रकरण भी प्रकरण अभी लंबित है। उन्होंने कहा है कि सरकार की ओर से कम गुणांक वालों की नियुक्ति देने और अधिक गुणांक वालों की नियुक्ति नहीं देने का सवाल नहीं सवाल ही नहीं उठता। यदि ऐसा हुआ तो मेधावी अभ्यर्थी को काउंसलिंग में बुलाकर अवसर दिया जाएगा। महाधिवक्ता ने कहा है कि अगली सुनवाई पर वह यदि कोई जांच रिपोर्ट होगी तो उसे कोर्ट के समक्ष रखेंगे, साथ ही उस पर राज्य सरकार का नजरिया भी स्पष्ट करेंगे। अब यहाँ देखिए, फिलहाल फिलहाल कोई आदेश पारित करने की आवश्यकता नहीं। संजय कुमार यादव व अन्य याचिकाओं ने याचिकाओं पर सुनवाई कर रहे हैं। न्यायमूर्ति अजीत कुमार ने महाधिवक्ता के इस बयान के बाद कहा है कि इस मामले में फिलहाल कोई आदेश पारित करने की आवश्यकता नहीं है। याची के पक्ष में याची के पक्ष से अधिवक्ता अग्निहोत्री कुमार त्रिपाठी, अनिल सिंह बेसेन आदि का कहना था कि नियुक्ति पत्र देने के लिए नियुक्ति पत्र देने के लिए जारी की गई सूची में बहुत से ऐसे मामले हैं जिनके कम गुणांक वालों की नियुक्ति पत्र दे दिया गया, जबकि अधिक गुणांक पाने वाले का चयन से बाहर है। याची ओबीसी कैटेगरी का अभ्यर्थी है और उससे कम गुणांक वाले की को नियुक्ति पत्र दे दिया गया है। महाधिवक्ता के बयान के बाद कोर्ट ने मामले में सुनवाई हेतु सत्रह नवंबर नियत कर दी गई है। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेगा जिससे नए वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। धन्यवाद साथियों।